सत्यापन के आठ दिन दोस्तों, दो सौ पैंसठ का थंब इंप्रेशन नहीं मिला, एक फर्जी शिक्षक का इस्तीफा। bpsc शिक्षक नियुक्ति में आ रहा है फर्जीवाड़ा, फर्जीवाड़े की आ रही है बू, विभाग की सख्ती पर भागने लगे अभ्यर्थी। अभ्यर्थी स्कूल छोड़ छोड़ कर भाग रहे हैं। थंब इंप्रेशन के नाम पर डाक से इस्तीफा भेजा गया है। इस अभ्यर्थी द्वारा डाटा मैच नहीं होने के बाद हाथ धोने की बात कहकर हुआ फरार। डाटा मैच नहीं हुआ और डाटा मैच नहीं होने पर हाथ धोने की बात कहकर भाग खड़ा हुआ। ऐसे किया जा रहा है वेरिफिकेशन। पहले चरण की bpsc परीक्षा में विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के थंब इंप्रेशन में लगातार गड़बड़ी मिल रही है। पिछले आठ दिनों के डाटा मिलान में अब तक दो सौ पैंसठ शिक्षकों के अंगूठे का निशान विभागीय डाटा से मैच नहीं हुआ है। हर रोज करीब दर्जनों ऐसे शिक्षकों के मामले पकड़े जा रहे हैं। वहीं अब एक फर्जी शिक्षक ने अपना इस्तीफा डाक द्वारा भेजा है। शिक्षा विभाग का मानना है कि वेरिफिकेशन से भागकर शिक्षक ने अपना इस्तीफा डाक से सौंपा है। ऐसे में शिक्षा विभाग की ओर से उस पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। वेरिफिकेशन के पहले दिन और पहले अभ्यर्थी के रूप में पहुँचा एक शिक्षक ने जैसे ही मशीन पर अपना अंगूठा रखा तो उसका डाटा मैच नहीं हुआ। रिफ्रेश करते हुए दोबारा उसे मशीन पर अंगूठा रखने का निर्देश दिया गया, लेकिन बावजूद इसके डाटा मैच नहीं हुआ। कर्मियों और वहां उपस्थित शिक्षकों ने उसे हाथ धोकर फिर से आने के आने के लिए कहा। वह लाइन से हाथ धोने के नाम पर निकल गया और छः दिन के बाद वापस नहीं लौटा। जब विभाग ने खोजबीन की तो दबाव के कारण पिछले दिनों उसने वेरिफिकेशन में शामिल होने के बजाय डाक से अपना इस्तीफा डीईओ को भेज दिया। शिक्षक मुरौल प्रखंड के बोरिया में पदस्थापित है। इसी आधार पर शिक्षा विभाग ने शिक्षक को फर्जी मानते हुए उसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। उल्लेखनीय कि विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के लिए 4 जनवरी से प्रखंडवार तिथि तय करते हुए जिला शिक्षा विभाग की ओर से शिक्षकों की वेरिफिकेशन चल रही है। पढ़िए इस्तीफे इस्तीफे में क्या बताई है वजह। इस्तीफा इस प्रकार से भेजा है इस शिक्षक ने। पारिवारिक कलह और शारीरिक अक्षमता के नाम पर कार्य मुक्ति की गुहार। यूएमएस बोरिया में पदस्थापित शिक्षक ने डीईओ को भेजे इस भेजे इस्तीफे में कहा है कि 4 जनवरी को अचानक तबीयत बिगड़ने के कारण वह थंब इंप्रेशन वेरिफिकेशन में नहीं पहुंच सका। अभी पारिवारिक कलह और शारीरिक अक्षमता के कारण अपने पद पर कार्य करने में अक्षम है। ऐसे में उसके आवेदन को स्वीकार करते हुए पद से मुक्त किया जाए। शिक्षा विभाग के रिकॉर्ड के अनुसार शिक्षक का नाम शशि भूषण कुमार है। वह पूर्वी चंपारण के राजेपुर के नरहा पानापुर का रहने वाला है। पहले राउंड के बाद दोबारा मिलेगा मौका।
अब तक थंब इंप्रेशन वेरिफिकेशन का हाल क्या है? चार जनवरी को 45 शिक्षकों का वेरिफिकेशन नहीं हुआ, अंगूठा नहीं लगा। पाँच जनवरी को थंब इंप्रेशन में उनतालीस का नहीं हुआ, छः जनवरी को सड़सठ का नहीं हुआ, सात जनवरी को उनतालीस का नहीं हुआ। ऐसे किया जा रहा है शिक्षकों का वेरिफिकेशन। शिक्षकों के वेरिफिकेशन में दो तस्वीरों से मिलान किया जा रहा है। जैसे ही शिक्षक अपना अंगूठा वेंडिंग मशीन पर रखते हैं तो परीक्षा हॉल में ली गई तस्वीर स्क्रीन पर आ जाती है। इसके बाद वर्तमान में शिक्षक की फ़ोटो से उसका मिलान किया जाता है। साथ ही एचएम की उपस्थिति में ये वेरिफिकेशन होती है। वे शिक्षक की पहचान करते हैं। दूसरी ओर परीक्षा हॉल में बायोमेट्रिक हाजिरी के दौरान लिया गया अंगूठे का निशान और मौके पर नए सिरे से अंगूठे का निशान से डाटा मैच कराया जाता है। जिले में थंब इंप्रेशन की जांच में वेरीफाई नहीं होने वाले शिक्षकों में ज़्यादातर मामले बायोमेट्रिक्स डाटा से संबंधित भी मिल रहे हैं।